इस वीडियो में बात करेंगे dmi finance के बारे में। अगर dmi finance से आपने loan ली है तो आपको loan कब तक भरनी पड़ेगी और कितना चार्ज के साथ भरनी पड़ेगी। अगर आप ये loan नहीं भरते हैं तो आपके साथ क्या होगा, सारी जानकारी प्रूफ के साथ मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा और इसका क्या सॉल्यूशन होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, जिससे कि आपको बहुत ही कम पैसों के अंदर आप इस loan को भर सकते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर loan देखिए, हमने एक मोबाइल बाई किया था loan इसका dmi finance से, जो कि चालीस हजार रुपये तक का। अब जो हमारी loan है हम उसे नहीं भर पा रहे हैं, तो हमारा जो डिवाइस का प्राइस हो चुका है वो पैंतीस हजार छह सौ चौरासी रुपए की जो हमारे पास loan हो चुकी है। ऐसे में अगर हम इस loan को नहीं भरते हैं तो हमें क्या खामियाजा भरना पड़ेगा, इससे हमें क्या क्या दिक्कत होगी। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर व्यू डिटेल पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर इसके डिटेल के बारे में दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारे सामने इनका जो यानी कि ड्यू डेट है वो दिखा देता है। अब नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं बोनस चार्ज। ये बोनस चार्ज क्या है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। बोनस चार्ज का मतलब होता है कि अगर आप इसको नहीं भरते हैं, इसकी loan को पे नहीं करते हैं, तो आप पर बोनस चार्ज चढ़ता रहेगा। यहाँ पर इनका ये बोनस चार्ज देख सकते हैं आप, चौदह सौ सोलह रुपए हमारे सिर्फ बोनस चार्ज के बने हुए हैं, क्योंकि हमने इनकी loan को पे नहीं किया है। ऐसे में अगर आप कोई पर्सनल loan लेते हैं तो उसका भी चार्ज यहाँ पर इसी तरह से बढ़ता रहेगा। मैं इनका एक बार नोटिफिकेशन आपको दिखा देता हूँ, इनका loan प्रोसेस क्या है और इसका चार्ज शीट दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर आप डीएमआई का जो फाइनेंस चार्ज है वो आप देख सकते हैं, ये रिवाइज कर दिया गया है, दोबारा से बदल दिया गया है। ये नोटिस है, important notice DMI personal loan और बिजनेस loan के लिए, ठीक है। यहाँ पर आपको रिवाइज किया गया है कि यानी कि अगर जो पहले फीस थी 2023 के हिसाब से वो dmi finance पर पाँच सौ पचास रुपए की फीस लगती थी अगर आप यहाँ पर कोई बिजनेस loan या पर्सनल loan लेते हैं। पर अब ये रिवाइज कर दिया गया है, अब आपको loan के ऊपर साढ़े छह सौ रुपये जीएसटी देना होगा, जो कि साढ़े पाँच सौ रुपये थी जीएसटी के साथ। अब ये रिवाइज कर दिया गया है, बदल दिया गया है, तो ध्यान रखिएगा, loan को डू मत होने दीजिए। दोस्तों वो तो हो गई आपकी पर्सनल loan के लिए, यानी कि अगर आप बिजनेस loan लेते हैं, पर्सनल loan लेते हैं तो उसके लिए चार्ज क्या होगा। अब यहाँ पर बात करेंगे आपके डिवाइस के loan के बारे में। मान लीजिए आपने डीएमआई से कोई डिवाइस ली है और उसका loan का जो पेमेंट है आप नहीं भर पा रहे हैं, तो आपको कितना चार्ज देना होगा। 2023 के हिसाब से अगर हम बात करें तो जो यहाँ पर अब न्यू रूल है वो है एग्जैक्टिंग, यानी कि पहले से जो रूल चल रहा था वो था चार सौ रुपये प्लस जीएसटी आपको भरना होता था, पर अब यहाँ पर इसे भी चेंज कर दिया गया है। अब यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये प्लस जीएसटी भरना होगा अगर आप इनकी ड्यू करते हैं डिवाइस की loan को, ठीक है। चाहे आपने पर्सनल loan ली हो, चाहे डिवाइस की loan ली हो, चाहे किसी तरह की loan ली हो, तो सबका जो चेंज कर दिया गया है रूल को, यहाँ पर इनका फीस है जो बढ़ा दिया गया है ड्यू फीस का।
अब दोस्तों ऐसे में अगर मान लीजिए आपकी loan बढ़ रही है तो आप इसे किस तरह से कम कर सकते हैं, किस तरह से इनका सॉल्यूशन है, ये भी हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले जब आप नीचे की ओर देखेंगे तो एक इनका नंबर आपको मिल जाता है। ये नंबर इनका टोल फ्री नंबर बताया गया है। आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। इस नंबर पर कॉल करेंगे, अपना डीएमआई नंबर बताएंगे, तो इनसे आप रिक्वेस्ट करिएगा कि हमारा जो loan है हमारा किसी कारणवश नहीं भरा गया है। जैसे कि मान लीजिए हम बीमार हो चुके थे तो हमारी loan इसीलिए पे नहीं हो पाई है, या फिर आप ये कह सकते हैं कि भाई हमारा जो बजट था बहुत कम था, गरीबी के हिसाब से हम नहीं भर पाए हैं, आशा करते हैं कि आप हमें मतलब कम loan प्रोवाइड कराएं जिससे कि हम इसे भर सकें, हमारा चार्ज माफ कर दें। वो कंपनी क्या है कि बहुत हमने बहुत बार ऐसे loan को कम करा लिया है, तो आपको एक डिवाइस के लिए भी loan कम करानी है, चाहे पर्सनल loan के लिए आपको यानी कि उसका चार्ज कम कराना है, तो आपको इनसे रिक्वेस्ट करनी होगी, इनके टोल फ्री नंबर पर आपको कॉल करनी होगी। तो आपका जो डिवाइस है उसका जो फर्स्ट यानी कि पैनल चार्ज है या फिर कहें उनका ड्यू चार्ज है वो बिल्कुल हटा दिया जाता है। आपको सिर्फ जो आपने जितनी भी डिवाइस का loan था वो आपको पे करना पड़ेगा। मान लीजिए आपने पैंतीस हजार रुपए की कोई loan ली थी तो आपको पैंतीस हजार रुपये भरने पड़ेंगे, आपको इसका ड्यू चार्ज नहीं भरना पड़ेगा क्योंकि आपने जो loan नहीं भरी उसका चार्ज आपको नहीं देना होगा। दोस्तों ये सारी जानकारी मैंने इसलिए बताई है कि बहुत सारे लोगों की जानकारी के लिए ये पूछा गया था कि अगर हम dmi finance का चार्ज है जो नहीं भरते हैं या फिर उनका यानी कि फीस को नहीं भरते हैं, loan को नहीं भरते हैं, तो ऐसे में आप पे कुछ नहीं होगा दोस्तों। सिर्फ आपका यह है कि अगर आप loan नहीं भरेंगे तो आप पर कार्रवाई क्या होगी, आपका जो रिकॉर्ड है वो खराब हो जाता है, आपका जो सिविल स्कोर है वो बिल्कुल लो हो जाता है, आपका जीरो स्कोर भी जा सकता है। दोस्तों आपको अपना सिविल स्कोर है जो मेंटेन करके रखना है जिससे कि आगे आप कोई loan ले सके, कोई डिवाइस ले सके। ऐसे में आपका जो बैलेंस है, मान लीजिए आपने चालीस हजार रुपए की डिवाइस खरीदी है कोई या loan ली है, तो अगर आप नहीं भरेंगे तो आपको ये चार्ज देने होते हैं, जैसे साढ़े छह सौ रुपये आपको पर मंथ के हिसाब से जुड़ते रहेंगे। अगर आपने ये दो साल नहीं भरे, तीन साल नहीं भरे, तो इसी तरह से आपके ये छह साढ़े छह सौ पर मंथ के हिसाब से बढ़ते रहेंगे। आपको ये कम करना है तो सिर्फ आपको इनसे रिक्वेस्ट करनी होगी और जिनका loan है वो आपको पे कर देना है, ठीक है।